पेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में, अगर आप ली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो सबस्क्राइब जरूर करें और लास्ट तक जरूर देखें सबसे ज्यादा संक्षिप्ट न्यूज की जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें। मुख्यमंत्री मदुबा मुफ्ती ने कहा कि सफाई केवल आसपास ही नहीं बलकी मन भी साफ रखने की जरूरत है और गांथी जी के सिध्धानतों पर अमल करने की जरूरत है। उन्होंने उन लोगों को भी सम्मानित किया जिन्होंने स्वच्छता के लिए अच्छे कार्य किये हैं। इडल जील के हालात पर भी मुख्यमंत्री ने चिंता जताई। इडल जील के किनारे सोनवार को श्रींगर नगर निगम जरिया हायोजित स्वच्छता अभियान और शामिल हुई। मुदुबा ने कहा कि गांथी जयंती के मौके पर है और यह संकल्त लेना चाहि कि हम सफाई का खास ख्याल रखें। इससे बड़ी श्रद्धाम पानी इगांधी जी को और कुछ नहीं हो सकती। बापु चाहते थे कि सब लोग हमी सोच को स्वच्छ रखें और है और भी उसी पर अमल करने चाहिए। मुदुबा ने यह भी कहा कि है और हमें तुम और करेकों भी सराहा गया जिन्होंने घाटी और सफाई अभियान और बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हुए यह उगदान दिया। मुदुबा ने ऐसे सब लोगों को सम्मानित भी किया गया। इन और बांधी पोरा का बिलाल अहमद भी शामिल रहा जिसने एशिया की सबसे बड नगर निगम का ब्रांडे इंबेसिडर भी है। बिलाल की तारीफ प्रधान मंत्री मन की बात और भी कर चुके हैं। सम्मानित होने पर बिलाल ने खुशी जताई और कहा कि मेरा एक ही संदेश है कि हमें आसपास मह पॉल को साफ रखा जाए। इस और ही हमारा भविश्य चील के किनारे सोनवार को श्रीनगर नगर निगम जरिया हायोजित स्वच्छत अभियान और शामिल हुई। मदुबा ने कहा कि गांधी जयन्ती के मौके पर है। और यह संकल्क लेना चाहिए कि हम सफाई का खास ख्याल रखें। इससे बड़ी श्रधाम पानी गांधी ज चाहिए। हमी सोच को शुद्ध करना चाहिए। इस मौके पर उन लोगों के कार्य को भी सराहा गया जिन्होंने घाटी और सफाई अभियान और बढ़ चड़कर हिस्सा लेते हुए यह उगदान दिया। मुदुबा ने ऐसे सब लोगों को सम्मानित भी किया गया। इन औ की तारीफ प्रधान मंत्री मन की बात और भी कर चुके है। सम्मानित होने पर बिलाल ने खुशी जताई और कहा कि मेरा एक ही संदेश है कि हमें आसपास मा पॉल को साफ रखा जाए। इस और ही हमारा भविश्य सुरक्षित है। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद ये व वीडियो कैसा लगा। लाइट शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें। झाल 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 झाल